कक्षा बारहवीं भूगोल यानी कि जियोग्राफी का आपका पेपर जो है 27 सितंबर को लिए जाना है। उसके लिए मैं आपके लिए important question लेकर के आया हूं, जो कि आपके दो अंकीय, तीन अंकीय एवं चार अंकीय मोस्ट सिलेक्टेबल क्वेश्चन होंगे, जो कि आपके सिलेबस पर आधारित रहेंगे। तो भाई इससे बाहर जाएगा नहीं। और साथ ही आपका जो पाँच नंबर का मैप वाला क्वेश्चन आता है ना, वो मैं कवर करवाऊंगा कि किस तरीके से आपको उसे सॉल्व करना होता है ना। मैप भरना पूरा सिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रहना और उस पाँच नंबर के प्रश्न को बिल्कुल स्किप मत करना, क्योंकि वो पाँच नंबर इतने सरल होते हैं ना लेने, और वही आप लोग गलत करके आ जाते हो। तो बिल्कुल आपको बने रहना वीडियो में और सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, अच्छी तरीके से सभी को देखना है और सभी क्वेश्चन ध्यान से सुनना है। सुनना बहुत बड़ी बात होती है भाई, जिसने सुनेगा ना जो उसको याद होते जाएगा। देखिए भूगोल की प्रमुख दो शाखाओं के नाम लिखिए। देखिए भूगोल की शाखाओं के नाम पूछे गए हैं, भूगोल क्या है ये तो पता होना चाहिए, वो क्वेश्चन नीचे है। तो सबसे पहले हम भूगोल की शाखाओं को देख लेते हैं। जनसंख्या भूगोल, आर्थिक भूगोल, है ना। आपकी ट्वेल्थ में हम भूगोल में मानव भूगोल पढ़ रहे हैं ना, तो जनसंख्या भूगोल, आर्थिक भूगोल को पढ़ेंगे। मानव भूगोल की शाखा में जनसंख्या, उसके वितरण घनत्व, जन्म दर एवं मृत्यु दर, साक्षरता, है ना, मतलब जनसंख्या से रिलेटेड जो जो पार्ट आते हैं ना, उनके अकॉर्डिंग से जो है रखा गया है ना। आयु, लिंगानुपात, प्रवास तथा जनसंख्या वृद्धि जैसी विशेषताओं का जो है इसमें अध्ययन किया जाता है। और जनसंख्या भूगोल का जननांग जनांकिकी घनिष्ठ संबंध है। तो ये रहेगा आपका कंप्लीट। इसके बाद आर्थिक भूगोल क्या है भाई, तो मानव भूगोल की शाखा में इस सेकंड शाखा है मानव भूगोल की, है ना। मतलब कहें तो ये भूगोल की शाखाएं नहीं है, ये मानव भूगोल की शाखाएं बताई गई हैं आपको यहाँ पे, है ना। इन दोनों को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है मानव भूगोल की कोई दो उप क्षेत्र लिखिए भाई। तो यहाँ पे आपसे दो ही पूछे गए हैं, मैंने आपको यहाँ पर नौ दे दिया है ना। देखिए जनसंख्या भूगोल तो जननांकी, है ना, जनांकिकी, और आवास भूगोल तो नगर ग्रामीण नियोजन। इस तरीके से आप इन्हें समझ देंगे। आर्थिक भूगोल अर्थशास्त्र से रिलेटेड होगा, आप आर्थिक से ही समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट आपकी और दी गई है, यहाँ पे देख सकते हैं नौ कुल मैंने यहाँ पे आपको बता दी है, तो आप इन्हें कंप्लीट कर लीजिए। ऑब्जेक्टिव में इनसे क्वेश्चन बन सकता है ना। इसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन दिएगा भाई मानव भूगोल के दो उपागमों के नाम लिखिए। बहुत ज़्यादा important question है ये, है ना। तो क्षेत्रीय विभेदन, मानवतावादी, अमूलवादी और व्यवहारवादी विचारधाराओं का उदय, इस तरीके से आप इसे कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है मानव भूगोल की कोई दो शाखाओं के नाम लिखिए, है ना। तो ये रहेगा आपका मानव भूगोल के बारे में। पहले यहाँ पे आपको बताया गया कि मानव भूगोल है क्या, फिर इसकी शाखाओं के बारे में यहाँ पे सामाजिक भूगोल और नगरीय भूगोल के बारे में यहाँ पे बताया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे सामाजिक भूगोल मानव भूगोल की एक प्रमुख शाखा है। इससे देखिए मानव भूगोल की कई शाखाएं हैं, भूगोल की कई शाखाएं हैं ना, अलग अलग हो सकती हैं। सामाजिक भूगोल ऊपर हमने पढ़ी वो भी अन्य है, है ना, तो कई सारी हैं, इसलिए आपको कुछ दो अंतर्गत, दो इसके अंतर्गत आपको पता होनी चाहिए, इसलिए आपको ये क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लेना है। ये रहेगा आपका नगरीय भूगोल। थर्ड क्वेश्चन आपका दिया गया है अगले नंबर का जो है आपका जनसंख्या घनत्व किसे कहा जाता है। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में इसका ये जो सूत्र बन सकता है, जनसंख्या मतलब का इसका जनसंख्या का घनत्व का सूत्र है ना। तो बिल्कुल से इसे याद करके रखिए, जनसंख्या घनत्व बराबर जनसंख्या बटे क्षेत्रफल। तो बिल्कुल से इसे कंप्लीट करेंगे, ऑब्जेक्टिव में बन सकता है ना। जनसंख्या तो सभी समझते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपका भू आकृतियाँ किस प्रकार जनसंख्या वितरण को प्रभावित करती हैं। तीन तीन जो है कारण लिखना है, भू आकृतियाँ किस तरीके से जनसंख्या वितरण को प्रभावित करती हैं। तो देखेंगे यहाँ पे तीन नंबर के और दो नंबर के क्वेश्चन मिक्स हैं। देखिए जल की उपलब्धता, भू आकृति, जलवायु, ये जो हैं कुछ ऐसे प्रभावित करने वाले कारक हैं इसको, है ना, किसको, जनसंख्या वितरण को। तो इन्हें देख सकते हैं। और अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है, नदी घाटियाँ एवं मैदानों में जनसंख्या अधिक होने के कोई तीन कारण लिखिए। तो पर्वतीय पहाड़ी तथा ऊबड़ खाबड़ प्रदेशों में कम लोग रहते हैं, जबकि मैदानी क्षेत्रों में लोगों का निवास अधिक होता है, क्योंकि इन क्षेत्रों में भूमि उर्वरा होती है और कृषि की जाती है। यही कारण है कि नदी घाटियाँ जैसे गंगापुत्र, ब्रह्मपुत्र, है ना, ये नदियाँ हैं, इन घाटियों में अधिक घनी बसी जो है आबादी है। किन में? नदी घाटियों में अधिक लोग क्यों रहते हैं, यहाँ पे आपको आंसर दिया गया है। नेक्स्ट आपका इस मैदानों की अगर विशेषता कहें तो भाई सीधी बात है, ये बहुत उपजाऊ होते हैं एक तो कहें तो, है ना। इनकी धरातल पर ये निम्न प्रदेश होते हैं, इनकी ऊंचाई अधिक नहीं पाई जाती है। मैदान समतल या मंद ढाल वाले होते हैं ना, मतलब सीधे, मतलब पहाड़ से इस तरीके से नहीं गिरते, ऐसे आप देखेंगे तो इस तरीके से, है ना, ऐसे क्षेत्र होते हैं। और अधिकांश मैदानों में नदियां या हिम नदियों का विस्तार मिलता है। भाई नदियां होंगी तो वो उस क्षेत्र भाई क्यों नहीं समृद्ध रहेगा। नेक्स्ट आपका विश्व के लगभग 80 परसेंट जो है जनसंख्या मैदानी क्षेत्रों पर ही निवास करती है। नेक्स्ट आपका रहेगा सामाजिक संकेतक किस प्रकार मानव विकास को प्रभावित करते हैं। तो शिक्षा मानव विकास संसाधन का प्रमुख घटक है, यह लोगों को गरीबी के दुष्चक्र से बाहर निकाल सकता है। सामाजिक संकेतक के बारे में बताया गया, शिक्षा के बारे में ना। नेक्स्ट है आपका मानव विकास में विश्व में, मानव विकास में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है। तो मानव विकास सूचकांक की रिपोर्ट कौन जारी करता है, जिसको भी पता है कमेंट बॉक्स में बताएगा, है ना। मानव विकास सूचकांक की रिपोर्ट हर वर्ष कौन जारी करता है, कौन सी संस्था है वो, क्या नाम है उसका, कमेंट बॉक्स में बताएंगे जिसे भी पता है जल्दी से। आपका आंसर रहेगा भारत को मध्यम विकास के देशों में स्थान मिला है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा, है ना। इसी का हिंदी नाम बताना है आपको, इसी का मतलब यही तो बताना था भाई, यही तो लिखा हुआ है, है ना। एक सौ बासठ देशों के लिए विकसित मानव विकास सूचकांक में भारत का एक सौ पंद्रहवां स्थान है, शायद अभी और भी कम बढ़ हो गया हो तो कह नहीं सकते, है ना। तो यही आपका रहेगा। नेक्स्ट है आपका मानव विकास के संकेतकों के तीन समूहों के नाम बताइए। तो मानव विकास के संकेतकों के समूह हैं स्वास्थ्य, सामाजिक संकेत, आर्थिक संकेत, इसके प्रमुख समूह रहेंगे, इसे कंप्लीट कीजिएगा। नेक्स्ट आपका दिया गया है मानव विकास सूचकांक से आप क्या समझते हैं। तो मानव विकास के मापन के लिए जिस मापक का प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है, इसे ही जो मानव विकास सूचकांक या मानव सूचकांक जो है कहा जाता है। इसके जो है इसके घटक कहें तो दीर्घजीविता, ज्ञान आधार, और इनके आधार पर ही मानव विकास सूचकांक को जो है ज्ञात किया जाता है। नेक्स्ट रहेगा आपका मानव विकास के तीन मूलभूत क्षेत्र कौन कौन से हैं, है ना। इसके क्षेत्रों की बात की जाए तो संसाधनों तक पहुंच, स्वास्थ्य एवं शिक्षा, है ना। मतलब मानव विकास किस तरीके से किया जा सकता है, ये मानव विकास सूचकांक में मानव विकास को लेकर ही यहाँ पे जो इसमें रहता है सारा कुछ कि संसाधनों तक पूर्ण पहुँच हो तभी तो विकास होगा, पूर्ण स्वास्थ्य सुविधाएं इंसान के पास हों, है ना, मानव के पास, तभी तो विकास होगा। शिक्षा भाई सबसे बड़ी चीज़ है ना, मानव विकास की यही तीन मूलभूत जो है क्षेत्र हैं, है ना, यानी कि संसाधनों की पूर्ति और स्वास्थ्य एवं शिक्षा सुविधाएं, है ना। नेक्स्ट है आपका मानव विकास के चार प्रमुख घटकों के नाम लिखिए, तो ये रहेंगे आपके यहाँ पे, इसका आंसर आपका यहाँ पे दिया गया है, देख सकते हैं। इसे हम पढ़ेंगे। जिस प्रकार किसी इमारत को स्तंभों का सहारा होता है, उसी प्रकार मानव विकास का विचार भी समता, सतत पोषणीयता। सतत पोषणीयता क्या है भाई, जिसको भी पता है कमेंट बॉक्स में बताइए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कहें तो अभी ही नहीं, आपकी भी अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सतत पोषणीयता, है ना। तो इसे कंप्यू इसे आप कमेंट में बताइए जिसको भी पता हो, है ना। मैंने ये पिछले क्लास में पढ़ाया था। उत्पादकता और सशक्तिकरण की संकल्पनाओं पर आश्रित हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा स्थानांतरित कृषि से उत्पन्न कोई दो समस्याएं लिखिए भाई। तो देख सकते हैं इसका कंप्लीट आंसर आदिकालीन निर्वाह कृषि अथवा स्थानांतरण कृषि कटिबंधीय क्षेत्रों में होती है। इन क्षेत्रों की वनस्पतियों को जला दिया जाता है। मतलब स्थानांतरण कृषि का मतलब क्या होता है, वहाँ पे पहले तो खेती करते हैं वो, फिर जो उसका जो बचता है ना, कहें कि जो भी उसका भड्डर बचा है ना खेती करने के बाद, उसको क्या है वहीं पे जला देते हैं। और जिम जली हुई राख की जो परत होती है ना, उर्वरक का कार्य करती है एक तरीके से वो, है ना, तो वो एकदम खाद का कार्य करती है, इसलिए इसे कर्तन एवं वहन कृषि भी कहा जाता है। इस कृषि में भूमि की उर्वरता समाप्त होते ही इसे छोड़कर अन्य स्थान पर पलायन करना पड़ता है। देखिए मतलब स्थानांतरण मतलब ट्रांसफ़र करना पड़ता है। देखिए एक बार कहीं पे देखिए इन्होंने क्या किया, ये इनका खेत है भाई, इन्होंने यहाँ पे खेती उगाई, बहुत सारे पौधे लगाए, अच्छी खेती हो गई। बस एक बार एक बार क्या किया इन्होंने, बस पूरी कटाई हो गई, वो गेहूँ बढ़िया खेत में आ गया, घर पे आ गया, रख लिया। और फिर क्या हुआ, ये जो इसमें लगा हुआ वो जो होता है ना, इसमें उन्होंने आग लगा दी और वो जल गया, इसमें राख आ गई है ना। और फिर यहाँ पे जब उपज होना कम हो जाती है तो ये जगह बदल देते हैं भाई, अब हम कहेंगे हम यहाँ पे नहीं करेंगे, अब तो हमें दूसरी जगह करना है भाई, है ना। तो जगह बदल दी यानी कि स्थानांतरण कर लिया, तो दूसरे खेत में चले गए, दूसरे स्थान पर चले गए। तो यही क्या है, तो यही जो है स्थानांतरण कृषि कहलाती है। और इससे उत्पन्न कोई दो समस्याएं आपसे पूछी गई हैं, तो समस्याओं के बारे में ही हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। और ये रहेगा, है ना, पहले मैंने आपको कृषि समझा दी, तो इसमें एक, इसमें क्या होता है, दूसरी जगह वनस्पतियों को काट कर, यानी कि जब वो ये स्थान छोड़कर जाएंगे तो दूसरी जगह इनको ऐसी खाली तो मिल नहीं जाएगी भाई, है ना। ये जाएंगे कहीं दूसरी जगह, पेड़ काटेंगे, वनस्पतियों को नष्ट करेंगे, फिर वो वहाँ पे अपना खेत विस्तार करेंगे। तो इससे क्या होता है, इससे जो है पर्यावरण को भी तो नुकसान हो रहा है, पर्यावरण की हानि हो रही है, भूमि की हानि हो रही है। इस कृषि को करने वाले लोग अब नई प्रौद्योगिकी का उपयोग करना सीखने लगे हैं, इसलिए इस खेती का भविष्य अच्छा नहीं है, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, प्राथमिक क्रिया किसे कहा जाता है? प्राथमिक क्रियाओं के नाम लिखिए। तो प्राथमिक क्रियाएँ प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर करती हैं, क्योंकि ये पृथ्वी के संसाधनों के उपयोग में, उपयोग के विषय में बताता है। प्रमुख प्राथमिक क्रियाएँ हैं आखेट, भोजन संग्रह, पशुचारण, मछली पकड़ना। ये देखिए प्रमुख जो प्राथमिक क्रियाएं हैं उनके उदाहरण दिए गए हैं। प्राथमिक क्रिया का उदाहरण क्या है? तो पशुचारण हो गया, मछली पकड़ना हो गया, है ना। ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन इसी तरीके से ज़्यादा आता है, तो बिल्कुल से करके रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डेयरी, डेयरी कृषि की कोई दो विशेषता लिखी है ना, डेयरी या डेयरी, है ना, इस तरीके से भी आप इसे लिख सकते हैं, ये बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट आपका है यहाँ पे, इसका आंसर क्या रहेगा? इसमें सर्वाधिक अनंत एवं दक्ष तकनीक की आवश्यक सहायता से दुधारू पशुओं, है ना, दूध देने वाले पशुओं का जो है वाणिज्यिक स्तर पर पालन किया जाता है। मतलब डेयरी अगर उद्योग भाई चलाना है अपन को, डेयरी कृषि करनी है एक तरीके से कहें तो वो पशु तो चाहिए ही जो अधिक दूध देते हों, क्योंकि अगर यार अपन आधा लीटर दूध वाली गाय बांध लेते हैं तो इसमें क्या होगा, है ना, क्या अपन उद्योग चला पाएंगे, क्या अपन उसका व्यापार कर पाएंगे उससे। इसमें मानव श्रम व पूंजी की अधिक आवश्यकता होती है, है ना। इसमें क्या बताए जा रहे हैं, इसकी दो विशेषताएं बताई जा रही हैं, है ना, और ये थर्ड विशेषता है, इसे आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट है आपका कारखाना कृषि की कोई दो विशेषताएं लिखिए, है ना। डेयरी कृषि के बाद कारखाना कृषि में पशुधन पाला जाता है। कारखाना कृषि में क्या है, पर पशुधन जो है पाला जाता है। इसमें इसमें विशेषता गाय, बैल, कुकर होते हैं। इन्हें बड़े पैमाने पर कारखाने में तैयार बने भोजन, बनाया हुआ भोजन जो पर रखा जाता है। तो इस तरीके से इसे कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई आपका दिया गया है, मिश्रित कृषि क्या है। बहुत ज़्यादा important question है, इसकी विशेषताएं यहाँ पे हम समझेंगे। मिश्रित कृषि, यह कृषि विश्व के सबसे विकसित भागों में होती है। इसमें खेतों का आकार जो है मध्यम होता है। इस कृषि में फसल उत्पादन एवं पशुपालन दोनों को ही समान महत्व दिया जाता है। देखिए इतना वीडियो कंप्लीट हो गया भाई, अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है ना, नया जो स्टूडेंट है भाई ज़रूर से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बोर्ड परीक्षा तक का हमारा सफ़र है और बोर्ड परीक्षा आपको बहुत अच्छे अंक अचीव करना है ना, तो बिल्कुल से जुड़े रहो और आपकी तैयारी यहाँ पर नेक्स्ट लेवल की करवा दी जाएगी, है ना। तो जुड़े रहो, है ना, और आपको तो साथ में पढ़ना है ही, है ना। तो इससे कृषि में फसल उत्पादन एवं पशुपालन दोनों को ही महत्व दिया जाता है, समान महत्व दिया जाता है। इसमें अंतः फसलों का उपयोग होता है जो मिट्टी की उपजाऊ क्षमता को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। अंतः फसलें कहें तो मतलब अलग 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 प्रकार की कई फसलों को मिश्रित कृषि में यही तो होता है, अलग अलग फसलों को बोएंगे हम अगर एक जगह तो वहाँ पे क्या होगा कि उसकी उर्वरक क्षमता जो है मिट्टी की बढ़ेगी और महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसमें बोई जाने वाली फसलें जो हैं, प्रमुख फसलें क्या है मिश्रित कृषि की, गेहूँ हो गई, जौ, राई, जई, मक्का, चारे की फसल एवं कंदमूल आदि जो है इसकी प्रमुख फसलें हैं, है ना। चारे की फसलें मिश्रित कृषि के मुख्य घटक हैं। तो ये रहेगा इसका कंप्लीट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। रोपण कृषि की दो विशेषताएं लिखिए, तो तीन विशेषताएं आपके समक्ष हैं, इन्हें अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यह कृषि बड़े बड़े आकार के फर्मों पर की जाती है। रोपण कृषि है ना, रोपण कृषि आपने देखी होगी जहाँ पर पौधों को रोप करके खेती की जाती है ना। रोपण कृषि एक फसली कृषि है जिसमें किसी एक फसल उत्पादन पर ही ध्यान केंद्रित किया जाता है, है ना। ये कंप्लीट रहेगा भाई। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, चौथा भी इसका पॉइंट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनिर्माण का क्या अर्थ है, इसके दो उदाहरण लिखिए। तो आंसर आपका कंप्लीट दिया गया है। विनिर्माण का शाब्दिक अर्थ क्या है, हाथ से बनाना, है ना। हाथ से बनाने का अर्थ क्या होता है, विनिर्माण। तो बिल्कुल से इसको ऑब्जेक्टिव में याद रखिएगा, एक तरफ सही जोड़ी में हो सकता है विनिर्माण, एक तरफ हो सकता है हाथ से बनाना। तो बिल्कुल से इसी तरीके से क्वेश्चन बनेंगे। इसमें हस्तशिल्प कार्य से लेकर लोहे व इस्पात को गढ़ना, प्लास्टिक के खिलौने बनाना, कंप्यूटर के अति सूक्ष्म घटकों को जोड़ना आदि सभी प्रकार के उत्पादन को विनिर्माण के अंतर्गत ही माना जाता है ना। मतलब छोटे छोटे जो पार्ट्स होते हैं ना, तो उनको बनाना, कंप्यूटर वगैरह के हो गए, है ना, और लोहे के कुछ पार्ट्स हो गए उनको बनाना, मतलब हाथों से जो कार्य किए जाते हैं वो विनिर्माण के अंतर्गत ही कहे जाएंगे। नेक्स्ट है आपका द्वितीय क्रियाकलापों की विशेषताएं बताइए। तो इनमें आपको दिया गया है, ये कंप्लीट आंसर रहेगा आपका। इसमें इनमें बेमानवीय क्रियाकलाप आते हैं जिनके द्वारा प्राथमिक उत्पादों के गुणों व जी रूप में परिवर्तन करके उन्हें और अधिक उपयोगी व मूल्यवान बनाया जाता है, है ना। किसमें, द्वितीय क्रियाकलाप में। तो इस तरीके से इसे आप कंप्लीट कर लेंगे। और इसके कुछ पॉइंट दिए गए हैं। इन क्रियाकलापों के अंतर्गत विभिन्न उद्योग जैसे लोहा इस्पात हो गया, सूती उद्योग हो गया, चीनी उद्योग हो गया, इनमें क्या है, ये इसी में सम्मिलित होते हैं। और सेकंड पॉइंट में आपको लिखना है, मनुष्य में बुद्धि बल कौशल की जो अधिक आवश्यकता होती है, अगर वो इसे कर रहा है, द्वितीय क्रियाकलाप के अंतर्गत वर्क कर रहा है तो होती है, है ना, इसे कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका है कुटीर उद्योगों की कोई दो विशेषताएं लिखिए भाई। तो कुटीर उद्योग क्या है, यह निर्माण की सबसे छोटी इकाई होती है। यह इस उद्योग में शिल्पकार स्थानीय कच्चे माल का उपयोग करते हैं ना। शिल्पकार जो होते हैं कच्चे माल का यूज़ करते हैं, मतलब सबसे छोटी इकाई है भाई, सबसे छोटी इकाई। मतलब कोई जैसे कुटीर उद्योग में कह लें कि कोई जैसे वो बीड़ी बनाने वाले हैं तो वो क्या हैं, पत्ते लाएंगे पेड़ से तोड़ करके, मतलब सीधे कच्चे माल का यूज़ करेंगे ना वो, तो यही है। फिर उससे वो क्या है, उससे बंडल वगैरह से इस तरीके से बनाएंगे, बीड़ी बनाएंगे, तो वो क्या हो जाता है, वो कुटीर उद्योग के अंतर्गत आ जाएगा आपका। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय युवा नीति एन वाई पी किस वर्ष प्रारंभ की गई? important question है, बिल्कुल से याद रखिएगा, पाँच फरवरी 2014 को। नेक्स्ट है आपका जनसंख्या संगठन से क्या तात्पर्य है? आंसर रहेगा आपका किसी स्थान विशेष में रहने वाले लोगों में स्त्री पुरुषों की संख्या, लिंग अनुपात, आयु वर्ग संरचना, उनके शिक्षा का स्तर, है ना, ये संगठन है किसके, जनसंख्या के। कौन, लिंगानुपात हो गया, आयु वर्ग हो गया, संरचना हो गया, उसके अनेक शिक्षा के स्तर हो गए, जीवन प्रत्याशा, उनके व्यवसाय, यही क्या है, ये इसके संगठन कहे जाते हैं। किसके, जनसंख्या के। जनसंख्या के ही प्रजातिगत मानव लक्ष्य हो गया, जैसे कि सारा कुछ बताया गया है, सामाजिक व्यवहार, वैवाहिक साक्षरता तथा आर्थिक विशेषताओं को जनसंख्या संगठन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, भारत में घटते लिंगानुपात के दो कारण लिखिए भाई। बहुत ज़्यादा important question है आपका, दो नंबर में, तीन नंबर में, है ना। जिन लोगों की सामंती मानसिकता जो अभी भी महिलाओं को एक अभिशाप मानते हैं, है ना, ये भट ये घटते लिंगानुपात का कारण है। लिंग निर्धारण केंद्र के खिलाफ सरकार, की ओर से दंडात्मक उपाय का अभाव, है ना, मतलब ऐसा कोई कानून या कोई भी उपाय नहीं है जिससे दंड दिया जा सके, मतलब ऐसे लोगों को लिंग निर्धारण जो करवाते हैं ना। जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले तीन कारणों का वर्णन कीजिए। विश्व की जनसंख्या के वितरण व घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक निम्न हैं। भौगोलिक कारक हो गया, आर्थिक कारक हो गया, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। ये जो तीन कारक होते हैं ये यहाँ पे जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करते हैं। तो आंसर याद रखेंगे, इनके अकॉर्डिंग हम समझेंगे कि क्या-क्या होता है, है ना। भौगोलिक कारक, भौगोलिक कारक के अंतर्गत निम्न कारक समाहित हैं, जैसे कि भू आकृति हो गया, जल की उपलब्धता हो गई, है ना। और आर्थिक कारक के अंतर्गत खनिज हो गया, नगरीकरण हो गया, और सामाजिक कारक यहाँ पे आपको दिया गया है। तो ये आप कंप्लीट कर लीजिएगा। तीनों कारक आपको बताए गए हैं जनसंख्या को जो प्रभावित करते हैं, जनसंख्या वितरण को खासकर, है ना। भारत में नगरीयकरण, है ना, नगरीकरण कहें यदि तो के कोई दो कारण लिखिए। तो भारत में नगरीकरण के कारण है उद्योगों की स्थापना। भाई लोग अट्रैक्ट होंगे ही नगरीकरण की तरफ, क्योंकि जब उद्योगों की स्थापना वहाँ पे की जाएगी तो यहाँ से भी लोग वहीं जाएंगे और वहाँ पे और जनसंख्या बढ़ेगी तो नगरीकरण होगा। और नगरीय उच्च जीवन का आकर्षण, मतलब जब लोग लोग बाग देखते हैं ना नगरीय जो जीवन है, है ना, उच्च जीवन है एक तरीके से कहें तो, तो हर चीज़ एक्सपेंसिव करना चाहते हैं, फिर तो जीवन का आकर्षण होता है। परिवहन साधनों का विकास, है ना, व्यापार, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार आदि सभी सेवाओं में वृद्धि। तो भाई बिल्कुल सही बात है कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में जो सुविधा नहीं होती वो परि जो वो हैं जो नगरीय क्षेत्रों में होती हैं, इसलिए नगरीय नगरीकरण जो है किया जा रहा है ना, यही तो इसका कारण है। इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आर्थिक स्तर की दृष्टि से भारतीय जनसंख्या के तीन वर्ग कौन-कौन से हैं? आर्थिक स्तर की दृष्टि से पूछा जाए, मुख्य श्रमिक वर्ग, सीमांत श्रमिक वर्ग तथा अश्रमिक वर्ग, तीनों के बारे में यहाँ पे आपको बताया गया है। तीन पॉइंट ही हैं, है ना। फर्स्ट है आपका मुख्य श्रमिक वर्ग, इसमें वह व्यक्ति हैं जो एक वर्ष में कम से कम एक सौ तिरासी दिन या छः महीने जो है काम करता है। सीमांत श्रमिक वर्ष वह व्यक्ति है जो वर्ष में एक सौ तिरासी दिन या छः महीने से कम अवधि तक काम करता है। अश्रमिक मतलब जो अश्रमिक जो है साठ प्रतिशत व्यक्ति हैं। इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि भारत में आश्रित जनसंख्या का अनुपात जो है सबसे ज़्यादा है, ऊंचा है। तो यही रहेगा आपका मुख्य श्रमिक, सीमांत श्रमिक और आश्रमिक। अगला क्वेश्चन आपका है गुच्छित बस्तियाँ, बस्तियों के कोई दो लक्षण लिखिए। तो गुच्छित बस्तियों के बारे में आपको बताया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं चार लक्षण आपके सामने दिए गए हैं। गुच्छित बस्तियाँ, यहाँ पे ये बस्तियाँ घरों की घरों की एक संहत अथवा संकुलित रूप से प्रदर्शित करती हैं। घरों की दो कतारों को संकरी तथा टेढ़ी गलियां अलग करती हैं। इस तरीके से इसकी लक्षण लिख देंगे। नेक्स्ट है आपका भारत में कृषि की प्रमुख तीन समस्याएं लिखिए। तो अनियमित मानसून पर निर्भरता, कृषि फसलों को निम्न उत्पादकता, वित्तीय संसाधनों की बाध्यताएं एवं ऋणग्रस्तता, सुधारों में कमी, खेतों का छोटा आकार एवं विखंडित जोत। इस तरीके से इसकी तीन समस्याएं आप जो हैं, आपको भी जो मेन समस्याएं लगती हैं वो भी आप लिख सकते हैं, जरूरी नहीं कि यही लिखें। नेक्स्ट है आपका भारत में हरित क्रांति की मुख्य तीन उपलब्धियां। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन आपकी उपलब्धियां दी गई हैं, हरित क्रांति के बारे में समझाया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं।
तो हरित क्रांति के फलस्वरूप देश में खाद्यान्नों की कमी का संकट जो है दूर हो गया है तथा देश आत्मनिर्भरता की ओर जो है अग्रसित हुआ है। देश में गेहूँ का उत्पादन पहले से पाँच गुना तथा चावल का उत्पादन दो गुना बढ़ चुका है। भारत में प्रति हेक्टेयर उत्पादन में जो है वृद्धि हुई है। तो ये इसके परिणाम हुए हैं, बिल्कुल से याद रखिएगा, उपलब्धियाँ जो इससे हासिल हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, शुष्क कृषि एवं आर्द्र कृषि अंतर इसमें दिया गया है, पूरा कंप्लीट आंसर आपका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई देख लेते हैं आपका, भारत में गेहूँ के उत्पादन के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाओं का वर्णन कीजिए। तो आंसर आपके सामने है, यहाँ पे देख सकते हैं तापमान, वर्षा, मिट्टी एवं धरातल श्रम और उर्वरक के आधार पर यहाँ पे आपको क्या है बताया गया है। यहाँ पे भौगोल इन मतलब गेहूँ के उत्पादन के लिए भौगोलिक दशाओं का उसके लिए क्या आवश्यक जो है टेम्परेचर होना चाहिए, कितनी वर्षा, क्या मिट्टी का मतलब जो होना चाहिए, कैसी क्या है ना, और अगला धरातल की क्या उसकी क्षमता होनी चाहिए, है ना, क्या मैदानी भूमि वहाँ पे होना चाहिए। और श्रम, तो ये तो सबसे महत्वपूर्ण है, और उर्वरक, तो इस तरीके से आप इसके जो है लिख सकते हैं प्रमुख कारक। इसके बाद देखिए हमारा पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है भाई, विश्व के मानचित्र पर निम्न को दर्शाइए। ऑस्ट्रेलिया, मैंने भाई पीली जर्सी को बिल्कुल पीले से दर्शाया है भाई, ऑस्ट्रेलिया को देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया कहाँ पे है, पहले तो पूरा मानचित्र देख लेंगे एक तरफ से, ये ऑस्ट्रेलिया रहा हमारा, है ना। ये अगर न्यूजीलैंड कभी आ जाए तो न्यूजीलैंड जो है ऑस्ट्रेलिया के नीचे तरफ है ना, एक तरफ बाएँ है ना, इस तरफ, तो इसे बिल्कुल से याद रखिएगा। ये ऑस्ट्रेलिया के यहाँ पे क्या है, न्यूजीलैंड, ये न्यूजीलैंड है और ये क्या है, ऑस्ट्रेलिया है, बिल्कुल से दोनों को याद रखेंगे। और इसके बाद क्या पूछा गया भाई, कनाडा। कनाडा कहाँ पे है, ये है विश्व का दूसरा नंबर का सबसे बड़ा देश है, रूस के बाद कनाडा ही आता है ना, चाइना आता है, फिर कनाडा है ना, तो बिल्कुल याद रखिएगा इसे, चाइना कनाडा ये साथ ही आगे पीछे हैं, कुछ समझ में याद नहीं आ रहा मुझे ठीक से। अफगानिस्तान, ये भाई हमारे पाकिस्तान जो हमारा इंडिया है उसके ऊपर ही है थोड़ा, है ना, मतलब बहुत ही कम सीमा से हमारी टच करती है। संयुक्त अरब अमीरात, जो देखिए यहाँ पे देखिए आपने अफ्रीका महाद्वीप देखा ना, अफ्रीका महाद्वीप कौन सा है, ये ये रहा है ना, ये अफ्रीका है, यहाँ पे ये साउथ अफ्रीका है, और ये क्या है आपका, ये साउथ, ये जो है ये जी यही है आपका, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात, ये रहेगा आपका संयुक्त अरब अमीरात, ये है आपका यहाँ पे, है ना। इसे कंप्लीट करेंगे। रूस कहाँ पे है भाई, रूस सबसे बड़ा देश है विश्व का, ये याद रखिएगा, ये रहेगा आपका ब्लैक से रूस है। और जापान किससे है, मैंने जापान को रेड से कर रखा है, जापान शायद मुझे इसमें मैंने ध्यान नहीं दिया, जापान नहीं, जापान अपन छोड़ दिया शायद, है ना। तिब्बत अपना बताया है मैंने, हाँ तिब्बत मैंने बताया है। जापान का जरूर से देख लीजिएगा, तिब्बत हमारे यहाँ पे ही है, भारत के मतलब ऊपर हिस्से में, नेपाल के पास कहें तो, है ना। नेपाल हो गया हमारा, नेपाल मैंने यहाँ पे बताया, ये रहा छोटा सा नेपाल, है ना। नेक्स्ट आपका कौन सा है, मेडागास्कर। मेडागास्कर कहें तो ये आपका जो रहा है ना, साउथ अफ्रीका के पास कहें तो ये मेडागास्कर, ये पार्ट है बहुत भाई छोटा सा, है ना, छोटा नहीं है बहुत बड़ा है। अरे भूटान हो गया, भूटान तो हमारे ही ऊपर यहाँ पर बसा हुआ है छोटा सा, है ना, ये मतलब हमारे देश के बगल में ही बिल्कुल, है ना। तो इस तरीके से आप मैप को करना सीखिए भाई, पूरा कंप्लीट करना है। ये रहेंगे आपके सारे कुछ देशों के नाम और उनके साथ आप इन्हें देख सकते हैं, इस तरीके से आपको दर्शाना है उन्हें मैप में। तो बिल्कुल सीख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाँच नंबर आपके यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। पाँच नंबर क्या, एक नंबर भी बहुत होता है बोर्ड में, है ना। तो इसे कंप्लीट कर लेंगे। तो इतने सारे क्वेश्चन जो मैंने बता दिए ना, इनको जो कंप्लीट कर लेता है अपने अच्छे अंक आप परीक्षा में ला सकते हैं, कंप्लीट कर सके। और जल्दी से TELEGRAM ज्वाइन कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.